हेलो दोस्तों रुप्सका दोस्तों स्वागत है आप सभी का ओनलाइन इडाफर्स्ट यूट्व चैनल पर इस वीडियो में हम बात करें कई वड़ी और लेटेस अपडेट के बारे में जोकी सम्दित है परिक्षा कलेंडर के बारे में यूपी saf के बात की जाय किज़ा था नगती यहां पर गलत लिखी हुई है सर आप ऐसे गल्ती कैसे कर सकते हैं गल्तिया नहीं होती यह क्या होता है और टाइपिंग के समय मिष्टिक हो जाती है तो इस तरह की चीजें हो जाती है ना तो नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है साथी साथ उन्हें तहजार सिच्छक भरती के साथ हम बात करेंगे यूपी पीसेस आरो यारो के बारे में भी डेटियल में बात करेंगे उसे पहले चैनल को सब्सक्राब करेंगे बेल आइकन को दबाले और वीडियो को लाइक कर दें जिससे कि आपको ध्रीयल ऑथेंटिक जानकारी ओन्लाइन अड़ाफर श्ट्डी यूट्यूब चैनल के मा अगर बात की जाए टीजडी विजडी एक्जाम डेट की बारे में भी क्योंकि शिक्षा सेवा चैन आयो के माध्यम से जिस तरीके से परिक्षा को लेकर त्यारी की जाई थी जल्दी बाजी में गईने के उनके माध्यम से परिक्षा को लेकर पूरी कोशिश की गई लगात परिक्षा केंद नहीं मिले तो उनको अपनी परिक्षा में बतलाब करना पड़ा और अब शिक्षा सेबा चैन आयोग के माध्यम से अलग अलग समाचा पत्तों की तरब से जानकाई भी आ गई कि टीजिटी पीजिटी की जो परिक्षा है वो आपकी फरबरी अप्रेल में दे किया इसके बारे में शिक्षा सेबा चैन आयोग के माध्यम से अनाउस्मेंट कर दी गई है कि परिक्षा तिथियों की जल्द करेगी घोष्णा शिक्षा सेबा चैन आयोग लिखा हुआ है नौ और दस फरबरी को असिस्टन परफेसर और अप्रेल में टीजिटी पीजिट परिक्षा कराने को लेकर उत्तरपदे शिक्षा सेबा चैन आयोग ने साल 2022 में असिस्टन परफेसर और टीजिटी पीजिटी भरती का विज्ञापन निकाला था ऐसे में अगर बात की ज़िए बरती की परिक्षा कराने के लिए परिक्षा अध्यादेस मानकों के अनूप जिला अधिकाई से परिक्षा केंदों की सूची मांगी सबी जिला अधिकाईयों को बेजे के परते में असिस्टन परफेसर बरती के लिए 9-10 फरवरी और टीजिटी विजिटी के लिए 4-5 अपरेल तथा 11-12 अपरेल प्रस्तावित किये जाने को इस पस्ट है कि यहाँ प जिकाई तोव पर जल्द तितियों की जो गोश्ट था उसको लेकर कहिने कि मांग पूरी करने की तियाई में आयोग लिखा हुआ है कि प्रकिया इज करने की तियारी इन भरतियों के लिए आफिदन उच्चतर सिक्षा सिवा आयोग तर्था मांदिमिक सिवा चैन बोर्ड म धाई साल पहले लिए थे लेकिन परिक्षा है आयुजित नहीं हो सकी थी आप इजर लेने वाले दोनों भरती संस्तान कहीं नेकी शिक्षा सिवा चैन आयोग के अंदर कह सकते हैं बिला कर दिया गया जिसकी वज़े से दोनों की दोनों जो भरती है वो लटक गई थी लेकिन बड़ी और बेकिंग यूज आप सभी के सामने यह है कि टीज़टी बिज़टी भरती को लेकर जो अपरिती इंतजार करे थे काफी लंबी समय से इसको लेकर जल्दी शिक्षा सेवा चैन आयोगी एक नोटिस के मादियम से आप सभी के लिए परिक्षा की तारीकों की करने जा रहा है और यह आपको बहुत जल्द देखने के लिए मिलेगी जादा आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा अच्छी बात यह है कि अब आपके सामने जो परिक्षा की तियारी की जा रही है वो फर्दरी और अप्रेल की है इससे क्या बेनिफिट होगा इससे बे बात में किसी तरह की मांग तो नहीं करेंगे परिक्षा को इस्तरगित करने की चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संब्द देता है सुपर टीटी और टीजडी बिजडी के सास्ता यूपी बीजडी के बरती कलेंडर के बारे में भी क्योंक इसको लेकर भी जानकाई यहां पर लिखी होई है साल 2025 के कलेंडर में नई बरतीयों के साथ लंबित परिक्षा को भी करना होगा शामिल उत्रपद्र लोकसिवा आयोक के माध्यम से अमूमन दिसंबर के अंतिमर या जनिवरी के शूबात में बारसी परिक्षा कलेंडर जार दोज़ा 25 परिक्षा कलेंडर में आजो या दो प्रामिक परिक्षा दोज़ा 23 को भी शामिल करना पड़ेगा लेकिन यह अभी तक तैय नहीं है कि आयोग ये परिक्षा एक दिन या एक से अधिक दिनों में आयोजित करेगा इस बार यूपी पीस्ट की तरब से परिक्षा परिक्षा करानी पड़ेंगी अगले साल दो पीस्ट की साथ साथ अगर बात की जाए तो कुछ मुख्य परिक्षाएं भी देखने के लिए मिलेंगी इसके लावा उनके इंटिव्यू करानी होंगे तो ऐसे में आसान काम नहीं होगा लेकिन इसी के साथ अगर बात कर लिज सिच्छक बरती जिसको आप ल्टी के नाम से जानते हैं राजकी इंटर कॉलेजियों प्रवक्ता बरती राजकी महाविद्यालेम असेस्टन प्रफिसर बरती खंड शिक्षा अदिकाई बरती समयत कई नई भरतियों के विग्यापन आपको देखने के लिए मिलेंगी यानि पेपर लीक हो जाने के बाद आयोग की साग पे बड़ा दबा लगा है जिसको मिटाने का उनका प्यास होगा फिलाल देखना दिल्चस होगा वो किस तरीके से चीज को मिटा पाते हैं वहीं दूसरी तर बात कर लेते हैं अपनी एगली अपडेट के बारे में जो की संबन द पाते हैं चवाली सजार से ज्यादा निकतियों को लेकर जो नई निकतिया इसको लेकर जो प्रोसेस है वो शुरू कर दिया गया है जिसके बारे में जानकारी आजी के अलग अलग समाचा पत्तों के माद्यम से दी गई हैं सच्छम्ता परीक्षा के माद्यम से चवाली सजा के लिए मिलेगी 44,000 से जादा जो टीचर से उनकी निवक्ति प्रकिया शुरू कर दी गई है वहीं बात कर ली जा उनेतर हजार सिक्षक भरती को लेकर तो उनेतर हजार सिक्षक भरती मामले पर जो आप सभी के सुनवाई है उसकी तारीक मैंने आपको 10 दिसंबर बताई थी कल होती है वो दी गई हो उसी को बार-बार डेट के माध्यम से आगे बढ़ाया जा रहा है अगली सुनवाई की तारीक 17 दिसंबर 2024 तैगी यही है ठीक है तो जो भी अपडेट होगी वो आप सभी को देती जाएगी फिलाल की बड़ी और बेकिंग नीउस आप सभी के सामने है जो आपको देखने के लिए मिलती है उत्तरपदे शिक्षा सिवा चैन आयोग के माध्यम से परिक्षा को लेकर अल्मूस सारी त्यारी कर ली गई है जल्दी आपका जो नोटे से वो जारी हो जाएगा अगले साल 2025 में सुबर टेट टीजडी विजडी और यूपी बीसी के क कुछ बरती परिक्षा कलेंडर जारी होंगे जिसमें कुछ नई भरतियों के सासरत पुरानी भरती भी होंगी और शिक्षा सिवा चैन आयोग की जो नई भरतियां उनको लेकर भी नोटिफिकेशन जारी होगा अफलाल यह थी कुछ बड़ी और लेटेस अपडेट मैं आप से मिलता हूं अगली वीडियो में तिल देन डेके टाटा बाबाई थैंक यू थैंक यू फर बोचिंग इस वीडियो